तो यहाँ पर रख के हमने फाइल में जाके जैसे यहाँ से एक न्यू फाइल लिया है और यहाँ पे जाने के बाद हमने यहाँ से वेब का ऑप्शन लिया और जैसे ही क्लिक करके हमने यहाँ पे अपने रेजोल्यूशन को 100 पे सेट किया है, यहाँ पर आ गए। अब फोटोशॉप में हमने last time stroke, drop shadow और इन चीज़ों को देखा था। इसके अलावा भी और भी चीज़ें हैं, जैसे कि सपोज टू बी अगर आपने कोई टेक्स्ट लिखे हैं फोटोशॉप के ऊपर तो यहाँ पे आपने क्लिक किया और जो भी टेक्स्ट आपने यहाँ पे लिखे, सपोज टू बी हमने यहाँ पे लिखा शेडो, तो ये टेक्स्ट हमने लिख के हमने क्लिक किया और ऑल्ट कंट्रोल के साथ कंट्रोल टी दबाया, ऑल्टर शिफ्ट के साथ इसको बड़ा कर लिया, क्लिक करके यहाँ पे रख लिया, ओके कर दिया, अप्लाई कर दिया। अब क्लिक करेंगे यहाँ पे और यहाँ से चले जाएंगे हम ब्लेंडिंग ऑप्शन के साथ। ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाएंगे तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलता है आउटर ग्लो का। अब आउटर ग्लो क्या करेगा, ये इस पर हम क्लिक करेंगे, इसके लिए हमें पीछे बैकग्राउंड थोड़ा सा डार्क चाहिए होगा। अब बैकग्राउंड की लेयर पे अगर डार्क कोई कलर लगाना है तो यहाँ क्लिक करेंगे इसके ऊपर, दोबारा जाएंगे ब्लेंडिंग ऑप्शंस के ऊपर और ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जाने के बाद यहाँ से हम क्लिक करेंगे कलर ओवरले के ऊपर। जैसे ही कलर ओवरले पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए एक डार्क कलर तो ये ऑलरेडी आ गया है, लेकिन अगर मैं थोड़ा ब्लैक टाइप का डार्क कलर लेना चाह रहा हूँ तो इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको ओके कर देंगे। अब जैसे ही ओके करेंगे यहाँ पे इस तरह से नजर आ रहा है। अब इस पर क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से क्लिक करके टेक्स्ट, क्योंकि ब्लैक पे ब्लैक था इसलिए वो थोड़ा सा छुप गया है, तो यहाँ से आउटर ग्लो पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखें एक इस तरह का इफेक्ट इसके अंदर क्रिएट हो जाएगा। मतलब टेक्स्ट का कलर सेम बैकग्राउंड के साथ है, लेकिन आउटर ग्लो से जो शेड निकल के आया उससे ये इस तरह का क्रिएट होगा। अब आउटर ग्लो को अगर ऑपेसिटी को आप कम करेंगे तो ये हल्का हो जाएगा, बढ़ाएंगे तो बढ़ जाएगा। नॉइज अगर बढ़ाएंगे तो ये टेक्स्ट बिखर जाएगा पिक्सल इसका और दोबारा सेट हो जाएगा। और अगर यहाँ से साइज को एक्सटेंड करेंगे तो ये इस तरह का शेड भी क्रिएट हो सकता है और फर्दर भी इस तरह का हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह के शेड्स अगर आपको क्रिएट करना है तो ये ऐसे क्रिएट हो जाते हैं। सॉफ्ट या प्रेस या इसमें जो भी कलर शेड्स आप यूज़ करेंगे तो उसमें उस तरीके से ये आपको दिखाई देगा, यानी कि दोनों तरफ से तीनों तरफ से किस तरह से आप इसको देखना चाहते हैं ये इस तरह से आपको दिखाई देगा। और बढ़ाएंगे तो ऐसा शेड बढ़ जाएगा। और अगर आप यहाँ प्रिसाइज से क्लिक करके सॉफ्ट पे क्लिक करेंगे तो फिर ये सॉफ्ट रहेगा, इसके एजेस जो है सॉफ्ट रहेंगे। तो दो भी शेड आप चाहें इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। स्प्रेड पे क्लिक करेंगे तो ज़्यादा स्प्रेड करके आउटलाइन की सूरत इख्तियार कर लेगा, लेकिन अगर आप इसको प्रिसाइज पे रखेंगे और तो भी थोड़ा सा हल्का सा इफेक्ट पड़ेगा, एक थोड़ा सा उसके एजेस निकल कर आएंगे, उसमें एजेस नहीं निकलेंगे। तो यहाँ से स्प्रेड लेवल भी आप इसका कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस तरह के इफेक्ट्स क्रिएट करना तो ईजी कर सकते हैं। अब शेड हमने येलो कलर का लगा रखा है, इसकी जगह कोई और कलर यूज़ करना है। Let suppose अगर हम इस पर ग्रीन कलर का शेड लगाना चाहते हैं तो ये इस तरह का शेड भी लगा सकते हैं। ब्लू कलर का शेड लगाना चाहते हैं इस तरह का शेड भी लगा सकते हैं। और जिस तरह का शेड चाहें हम यहाँ से इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम इस पर चाह रहे हैं फॉर एग्जाम्पल ग्रेडियंट्स अप्लाई करना, तो यहाँ पे क्लिक करके ग्रेडियंट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ से इसके ऊपर इस तरह के ग्रेडियंट्स भी हम इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। और ग्रेडियंट्स अप्लाई करने के बाद यहाँ से इसके साइजेस को भी यहाँ से आप इसको डील कर सकते हैं, ठीक है।
ठीक है, समझ में आ रही बात ये? तो ये इस तरह का ग्रेडियंट इफेक्ट भी आप इस पर लगा सकते हैं। फर्दर मोर ग्रेडियंट अगर आपको मजीद चाहिए तो यहाँ क्लिक करेंगे सेटिंग्स में और ये सारी कैटेगरीज ग्रेडियंट्स की आ जाएंगी, जिसमें स्पेशल इफेक्ट्स भी शामिल हैं, जिसमें से अगर आप ये इफेक्ट लगाना चाहें, ये इफेक्ट लगाना चाहें, ये लगाना चाहें, वो इफेक्ट्स भी आप इसके अंदर मिल जाते हैं। फर्दर मोर अगर आप इसको दोबारा से रीसेट करके ग्रेडियंट नॉर्मल लेना चाहते हैं तो प्रीसेट ग्रेडियंट पे क्लिक करेंगे और ओके करेंगे और यहाँ से क्लिक करके इस पर क्लिक करेंगे और ये इस तरह का ग्रेडियंट इफेक्ट आपका बन जाएगा। फिर फर्दर ये ग्रेडियंट इफेक्ट इन दो कलर्स कॉम्बिनेशन से मिलकर बन रहा है। अगर आप इनको चेंज करना चाहते हैं तो ग्रेडियंट एडिटर में जाके यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो अपनी किस्म का ग्रेडियंट शेड है वो आप खुद बना लेंगे। जैसे ब्लू के साथ थोड़ा इस तरह का शेड बनाना चाहें तो इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा आउटर ग्लो जो हम चाहें तो टेक्स्ट पे लगा सकते हैं। इसी तरह अगर किसी शेप पे लगाना चाह रहे हैं तो हमने यहाँ से कस्टम शेप किया और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से हम चले गए क्लिक करके यहाँ पर और यहाँ से आ गए यहाँ पर। यहाँ पर आने के बाद हमें डिफरेंट किस्म के इफेक्ट्स मिलने वाले हैं और इस इफेक्ट्स के अंदर अगर हम ये वाला एक शेड लेके क्रिएट करते हैं तो इसको अभी हमने कलर्स जो है फिल में कोई कलर नहीं दिया हुआ तो इसको वाइट कलर फिल में दे देते हैं और इसके स्ट्रोक्स को हम यहाँ पे ख़त्म कर देते हैं इस तरीके से और क्लिक करके ऐसे दिखा देते हैं। और फर्दर मोर इसके ऊपर भी अगर हमें कोई ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाके आउटर ग्लो लगाना है तो इस पर भी आउटर ग्लो इस तरह से ही लगेगा और उस पर क्लिक करके इस पर किस तरह का आउटर ग्लो लगाना है क्लिक करके यहाँ से चूज़ कर लें आउटर ग्लो और उसके बाद यहाँ से चूज़ करके इसके ऊपर भी साइज़ को एक्सटेंड करें तो ये देखिए इस तरह का आउटर ग्लो इफेक्ट इसके ऊपर अप्लाई हो जाएगा। आप जितना भी चाहें इसको अप्लाई कर सकते हैं। फिर अगर हम चाहें कि इसको इस इफेक्ट में कन्वर्ट करें, इस इफेक्ट में कन्वर्ट करें, इसमें करें, इसमें करें, इस तरह से करें तो वो इसके अंदर क्रिएट किया जा सकता है। और ये चीज़ आप इसके अंदर कंट्रोल यहाँ से साइज़ को इसके यहाँ से कर सकते हैं, जैसा चाहें आउटर ग्लो इफेक्ट इस पर लगा सकते हैं। अगर इसको अंदर कलर देना है तो कलर ओवरले पे क्लिक करेंगे, फिर जिस तरह के कलर अंदर के स्ट्रिप्स हैं उसके ऊपर आप कलर लगा सकते हैं। Let's suppose black भी कर सकते हैं, लाइट भी कर सकते हैं और इसी कलर की बना के इसी कलर के अंदर इसको भी कर सकते हैं। यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन पे क्लिक करके इस तरह का कलर्स भी चूज़ कर सकते हैं, जैसा कि कलर यहाँ पे चूज़ करना है आपको, और वो कलर कॉम्बिनेशन भी आप यहाँ से ले सकते हैं और क्लिक करके ओके करेंगे तो वो शेड इसके ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह से आउटर ग्लो आप इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अब आते हैं इनर ग्लो और इनर शेडो कैसे यूज़ कर रहे होते हैं। देखिए इनर ग्लो और इनर शेडो के लिए हम इन दो को ऑफ कर लेते हैं टेक्स्ट को, और यहाँ पे हम लिखते हैं इनर ग्लो और इनर शेडो। तो यहाँ पर इनर ग्लो मतलब इन साइड पर वो ग्लो करेगा, तो यहाँ पे हम लिखते हैं इनर ग्लो और इनर शेडो। तो यहाँ से क्लिक करके कंट्रोल टी करके ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करते हैं और जैसे ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करेंगे ऑल्टर शिफ्ट के साथ आप इसको इस तरीके से थोड़ा बड़ा कर लें। अब इसके ऊपर इनर ग्लो इफेक्ट्स हमें अप्लाई करना है तो यहाँ से जाएंगे हम क्लिक करेंगे ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जाके आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे इनर ग्लो पे। तो अब जो इनर शेडो है ये सॉरी इनर ग्लो पे क्लिक करेंगे तो जो शेड इफेक्ट है वो इनसाइड होगा।
अब ये आउटसाइड इनसाइड कैसे पता चलता है, देखिए इसके लिए मैं आपको करीब से करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करके देखिएगा तो यहाँ से ब्लेंडिंग ऑप्शंस में गए और यहाँ पे क्लिक करके आपने देखा कि यहाँ पे आ रहा है इनर ग्लो। जैसे इनर ग्लो पे क्लिक किया तो देखिए शेड आउटसाइड नहीं है, इनसाइड है। और उस पर क्लिक करके अगर आपको वही तीन इफेक्ट्स नजर आ रहे हैं, ब्लेंड मोड नॉर्मल है, ब्लेंड मोड अगर आप चेंज करते हैं ब्लैक के ऊपर मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो वो तो फिर कवर कर लेगा, कलर बर्न है, सॉफ्ट लाइट है, हार्ड लाइट है, पीछे बैकग्राउंड डार्क है, तो इसके ऊपर हम कर सकते हैं नॉर्मल कर लेते हैं। अब इनर ग्लो जो है वो कैसे काम कर सकता है, क्योंकि ये शेड इफेक्ट अंदर की साइड पर अप्लाई हो रहा है तो आप जैसे इसके साइज को बढ़ाएंगे तो ये अंदर के साइड के पोर्शन को कवर अप करेगा और फिर फाइनली उसी कलर के अंदर इसको कन्वर्ट कर देगा। ये देखिए, और बिल्कुल हल्का सा देंगे तो ये इस तरह से देगा। अच्छा, अब इसके साथ अगर इनर ग्लो के साथ अगर हम ड्रॉप शेडो यूज करें तो देखिए ड्रॉप शेडो लगाया हमने इसके ऊपर और ड्रॉप शेडो के साथ यहाँ क्लिक करके थोड़ा सा साइज को एक्सटेंड किया और उसके बाद अब हमने इनर ग्लो लगाया और इनर ग्लो का साइज एक्सटेंड किया तो ये देखिए कुछ इस तरह का इंपैक्ट क्रिएट होगा, जितना चाहें आप इसमें बढ़ा सकते हैं। फिर इसको भी आप सिंगल कलर में या फिर ग्रेडियंट्स के साथ यूज़ कर सकते हैं। इस तरह के टेक्स्ट इफेक्ट्स आप इजीली इसके अंदर क्रिएट कर सकते हैं जो आप इसके ऊपर ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जो भी यूज़ करना चाह रहे हैं, ठीक है। अच्छा, साथ साथ आप इसका चौक भी सेट कर सकते हैं, कितना काम ज़्यादा करना है। और अगर इनर ग्लो की बात की जाए तो अगर हम इसको शेप पे समझें तो ये आपको थोड़ा सा और बेहतर तरीके से समझ में आएगा कि मिसाल के तौर पे अगर हमारे पास कोई शेप है, let's suppose custom shapes पे जाके हम कोई ऐसा शेप बनाते हैं जो कि इस तरह का हो। ओके, तो ये शेप हमने यहाँ पे इसके ऊपर क्रिएट कर दिया और क्रिएट करने के बाद इस शेप का जो असल में इस शेप के भी अंदर तो कलर भर नहीं सकते हम, यहाँ पे क्लिक करेंगे शेप्स पे और फिल कलर पे जाएंगे तो इसके इस हिस्से में कलर भरा जा रहा है, यानी कि इस पोर्शन में अंदर कलर नहीं भरा जा रहा। तो हमें कोई ऐसा शेप चाहिए जिसके हम अंदर फिल करें ताकि ग्लो उस पर दिखाई दे। तो यहाँ से क्लिक करके हम जा रहे हैं, जैसे ये वाला हार्ट जो है इसके अंदर कलर फिल किया जा सकता है। लेट्स इस पर क्लिक किया और यहाँ से क्लिक करके हमने इस पर डार्क रेड कलर अप्लाई कर दिया और उस पर क्लिक कर दिया। उस पर क्लिक करके हमने यहाँ से ब्लेंडिंग ऑप्शन पर क्लिक किया और अब देखें फ़र्क नोट कर लें, अगर हम आउटर ग्लो लगा रहे हैं तो शेड कहाँ बन रहा है, आउटसाइड ऑफ the shape, देख रहे हैं, ठीक है। और सिमिलरली अगर हम यहाँ से आउटर ग्लो हटा रहे हैं और इनर ग्लो लगा रहे हैं सपोज टू बी, तो शेड कहाँ बन रहा है, इनसाइड ऑफ the shade. आई कुछ बात समझ में नहीं आई? यानी कि जब शेप के अंदर आपने कलर शेड्स डालने हैं तो इनर ग्लो, और जब अगर आउटसाइड डालना है तो आउटर ग्लो। हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, आउटर ग्लो भी लगा सकते हैं इसके ऊपर और इनर ग्लो भी लगा सकते हैं। आउटर ग्लो में हम यूज़ कर लेते हैं ये वाला कलर, ठीक है, आउटसाइड पर, और इनर ग्लो में हम यूज़ कर लेते हैं यही कलर यूज़ कर लेते हैं, इन साइड पे थोड़ा एक्सटेंड कर देते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से, तो ये इस तरह का मामला आप इसके साथ इजीली कर सकते हैं। और अगर आप इसके स्ट्रोक को ख़त्म करना चाहते हैं तो कस्टम शेप्स में जाके स्ट्रोक पे क्लिक करें, नो स्ट्रोक कर दें। उसके बाद देखें ये इस तरह का शेड आप दे देंगे। अक्सर आपने ऐसे देखे होंगे कुछ इमेजेस और लोगोज जिनके अंदर और बाहर दोनों तरफ शेड्स होते हैं, तो इनसाइड और आउटसाइड के शेड्स को आप ऐसे कवर कर सकते हैं, यानी कि दो शेड्स बना दिए, शेप कंप्लीट होना चाहिए। तो देखिए एक सिंपल सा, अगर मैं देखें वैसे देखा जाए तो एक सिंपल सा हार्ट था और क्या था, ठीक है ना। और अगर आपने थोड़ी सी उसकी इंटेंशंस बढ़ानी है, लोगों को दिखाना है उसके ऊपर, तो आपने क्या करना है, उसके ऊपर जस्ट शेड दे दिया तो वो उसके ऊपर इस तरह से एक इफेक्ट इसके ऊपर अप्लाई हो गया। यही चीज़ आगे जाके एनिमेशंस पे भी दे सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपको हार्ट ब्लिंकिंग बनानी है तो हार्ट ब्लिंकिंग कैसे होगी, हार्ट ब्लिंकिंग ऐसे होगी, इस चीज़ को एनिमेशन में ऐसे कर देंगे, देखिए, ठीक है। और अगर आपको ट्वाइस इफेक्ट बनाना है तो फिर आप ऐसे कर सकते हैं, on off on on off off on on, इस तरह से भी ये आप इसके अंदर इजीली चीज़ों को कर सकते हैं। तो इनर ग्लो और आउटर ग्लो दोनों इंपॉर्टेंट हैं किसी भी चीज़ की, एकदम उसकी जो अपीयरेंस है और जो उसकी इंटेंशन है उसको ये एक्सटेंड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आप इसके ऊपर इजीली कर सकते हैं। अब हमारे पास नेक्स्ट इफेक्ट है, अगर इसके अंदर हम जाके देखें तो ब्लेंडिंग ऑप्शंस के बाद हमारे पास बनता है इनर और आउटर के बाद आता है हमारे पास एक बिवेल एंड एम्बॉस। अब बिवेल एंड एम्बॉस क्या होता है, बाज़ औक़ात हमें किसी भी बैकग्राउंड के ऊपर टेक्स्ट को एम्बॉस करना होता है। एम्बॉस मतलब दो तरह का एम्बॉस होता है। <clears throat> एक एम्बॉस इस तरह का होगा कि उसी बैकग्राउंड के अंदर आपको लगेगा ये थोड़ा सा खोद कर इसके अंदर बनाया गया है, जैसे लकड़ी वगैरह के वुड के ऊपर इफेक्ट आता है। एक एम्बॉस ऐसा होगा कि आपको लगेगा उसी बैकग्राउंड से थोड़ा सा बाहर से उभर के आ रहा है, जैसा कि गाड़ी का चेचिस नंबर वगैरह होता है। अब उसके लिए करने के लिए हमें क्या होगा कि हम यहाँ से क्लिक करते हैं और <clears throat> इसी के ऊपर कर लेते हैं, यहाँ से इन दोनों को ऑफ कर देता हूँ मैं और बैकग्राउंड पे एक अदर टेक्सचर लगा देता हूँ। तो बैकग्राउंड लेयर पे टेक्सचर लगाने के लिए मुझे क्या करना होगा, इफेक्ट्स में जाना होगा और इफेक्ट्स में जाने के बाद मैं यहाँ से कलर ओवरले की जगह पे क्लिक करूँगा <clears throat> pattern overlay. जैसे ही पैटर्न ओवरले पे क्लिक करूंगा तो ये देखिए अच्छे सा टेक्सचर आ गया। अब इसमें और भी टेक्सचर मुझे चाहिए तो यहाँ क्लिक करेंगे, टेक्सचर फिल 2 ले लेते हैं हम, यहाँ से ओके करेंगे और इसको कर देंगे 9। तो ये देखें टेक्सचर आ गया। ये वाला टेक्सचर लगा लेते हैं या थोड़ा सा ग्रेश टेक्सचर ले लेते हैं या फिर ये वाला टेक्सचर ले लें, कुछ अच्छा सा टेक्सचर ले लेते हैं। हालांकि इतने अच्छे टेक्सचर नहीं है पर अब काम चलाना है तो इनसे लेंगे काम, ठीक है ना। हाँ, इस तरह का ले लें। और अगर नहीं तो आप इंटरनेट से भी टेक्सचर डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब अगर आप वेबसाइट्स पर जाएंगे और वहाँ पे जाके गूगल पे करेंगे और यहाँ पे अगर आपका इंटरनेट सही हालत में चल रहा है, जैसा कि अभी नहीं चल रहा है, तो pexels.com पे चले जाएं और pexels.com पर जाकर आपने वहाँ पे सर्च कर लेना है टेक्सचर, या जैसे गेटी इमेजेस इन्होंने वेबसाइट बताई है उस पर जाके भी हम कुछ सर्च कर सकते हैं टेक्सचर वगैरह को, तो अगर वहाँ मिलता है तो वहाँ से भी हम ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ फ्री स्टॉक पर आ गए और यहाँ पे क्लिक करके हमने लिखा टेक्सचर, तो एक्सेप्ट ऑल के पे क्लिक कर देते हैं टेक्सचर, ठीक है, टेक्सचर, तो यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ पे हमने टेक्सचर पे क्लिक करके सर्च कर लिया है, तो ये हमारे लिए सर्च करेगा डिफरेंट किस्म के टेक्सचर्स। और ये देखिए कितने अच्छे टेक्सचर्स इसने डाउनलोड कर सकते हैं हम इसमें से। तो अगर हम इस तरह का एक टेक्सचर ले लेते हैं, यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड पर, और ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। अभी हो गया शुरू। तो यहाँ से हम इसको स्केप का बटन दबाएंगे, दोबारा आ गए। और कोई टेक्सचर देखिए बहुत अच्छा है, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा टेक्सचर है, इसको ले लेते हैं। तो या ये वाला टेक्सचर ले लेते हैं, ठीक है। तो ये भी डाउनलोड हो जाएगा अभी थोड़ी सी देर में, ये भी हो गया। और स्केप करके इस वाले को भी डाउनलोड कर लेते हैं।
और ये भी हो गया, इसको भी क्लिक कर देते हैं और देखते हैं कोई नीचे, हाँ ये वाला भी टेक्सचर अच्छा है, लेकिन ये थोड़ा सा बहुत ज़्यादा, ओ जीन्स वाला भी अच्छा है, इस पर क्लिक कर लेते हैं और इसको डाउनलोड होने देते हैं। तो अब इन टेक्सचर्स को हम अपनी फ़ाइल के अंदर जाके ओपन कर लेंगे और मैंने जो डाउनलोड किया है इनको, तो ये डाउनलोड्स में मुझे नज़र आ रहे होंगे। तो डाउनलोड्स के लिए मुझे जाना पड़ेगा यहाँ क्लिक करके और मुझे मिलेगा यहाँ पे डाउनलोड्स। तो कहाँ है डाउनलोड्स, ये रहा। तो ये देखिए मेरे पास दो टेक्सचर डाउनलोड हुए हैं। ये वाला ले लेते हैं हम टेक्सचर और उसको ओपन कर लेते हैं। तो अब इसके ऊपर कुछ हम करने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ suppose to be BOLD bold, ठीक है। क्लिक करके कंट्रोल टी दबाया, ट्रांसफॉर्मेशन को एक्टिवेट किया और ये देखिए मैंने इसमें लिख दिया है BOLD bold और बोल्ड करके मुझे दिखा दिया इसके ऊपर। अब आते हैं कि इसके ऊपर कैसे हमें अप्लाई करना है। तो जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया और क्लिक करके यहाँ से इस पर ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे गए और ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जाने के बाद मैंने यहाँ से कलर्स पे क्लिक किया और यहाँ से क्लिक किया इसके ऊपर और जो कलर था बैकग्राउंड का वही इस पर मैंने अप्लाई कर दिया। सो now अब मैं इसको करता हूँ बीवेल एंड एम्बॉस। तो जैसे ही मैंने इसको बीवेल किया तो ये देखिए ये आपको कैसा नज़र आ रहा है, ये उसी बैकग्राउंड में से थोड़ा सा उठा हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। तो अब इसके ऊपर क्लिक करते हैं बीवेल पर, तो बीवेल पे हमें मिलता है एक इनर बीवेल। ओके, तो अब इसको समझने के लिए हम ये करते हैं, इसको समझने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ से क्लिक करना है ब्लेंडिंग ऑप्शन को, थोड़ा सा इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो अब यहाँ से क्लिक करते हैं ब्लेंडिंग ऑप्शंस पर और यहाँ जाने के बाद हम क्लिक करेंगे यहाँ पे बीवेल एंड एम्बॉस पर, क्लिक करेंगे यहाँ पर। तो इनर बीवेल है हमारे पास, तो यहाँ से कलर्स ले लेते हैं और कलर्स लेके हम यहाँ पर इसको यूँ इस तरह से दिखाते हैं कि ये इसी के कलर्स के ऊपर बना हुआ है। यहाँ पे क्लिक कर दिया तो अब ये तो ऐसा दिख रहा है कि ये इसके ऊपर थोड़ा सा जाहिर हो रहा है। अब इसके बाद हम चाहते हैं अगर इस पर इनर ग्लो लगाते हैं तो इनर ग्लो इसके ऊपर इतना खास काम नहीं कर रहा, लेकिन अगर मैं इसका थोड़ा सा साइज़ एक्सटेंड करता हूँ तो ये कुछ इस तरह का काम कर रहा है कि जैसे इसी के ऊपर से जाहिर हो रहा है। लेकिन अगर इसके ऊपर आउटर ग्लो लगाते हैं तो ये देखिए कुछ इस तरह से जाहिर करेगा इसको, और साइज़ को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं तो ये ऐसा जाहिर हो रहा है कि ये उसके ऊपर से कुछ लाइट इफेक्ट्स उस पर से नज़र आ रहे हैं, निकलता हुआ आ रहा है, ठीक है। इसको भी हम ऑफ कर देते हैं। अब आते हैं बीवेल पर। तो जैसे ही हमने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ से इनर बीवेल पे क्लिक करके और यहाँ से हम चले गए आउटर बीवेल पे। तो आउटर बीवेल पे जैसे ही क्लिक किया और हमने इसकी साइज़ को थोड़ा सा एक्सटेंड किया तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त किस्म का इफेक्ट इसके ऊपर क्रिएट होके आया है। तो अगर इसके साइज़ को थोड़ा सा हम कम करें यहाँ से, ये देखिए हल्का सा, तो ये इस तरह का रखेगा और बढ़ाएंगे तो ये कुछ इस तरह का जाहिर होगा। अब इसमें अप एंड डाउन दोनों हैं तो यहाँ से हम डाउन कर देते हैं तो इसकी डेप्थ को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं तो ये कुछ इस तरह से नज़र आ रहा है, ठीक है। और इसके जो सॉफ्टन्स हैं इसको हम थोड़ा लाइट या डार्क करें या इसको साइज़ को थोड़ा सा कम करें तो, और अगर ज़्यादा एक्सटेंड कर दें तो ये इस तरह से कुछ दिख रहा है, ठीक है। और अगर इसको स्मूथ की जगह पे चीज़ल हार्ड कर दें या तो देखें बिल्कुल चीज़ल हार्ड जैसे उसी बैकग्राउंड टेक्सचर से बना हुआ हो, या इस पर क्लिक करके यहाँ से हम इसको चीज़ल सॉफ्ट कर दें तो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि यहाँ पर डिफरेंट किस्म के ऑप्शंस आपको नज़र आ रहे हैं। अप एंड डाउन, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आउटर ग्लो के बाद हमारे पास आता है इम्बोस। तो अब इम्बोस में देखें, अगर मैं इसको अप पे रखता हूँ तो ये इस तरह का इफेक्ट क्रिएट कर रहा है, और अगर मैं डाउन पे रखता हूँ तो इस तरह का इफेक्ट रख रहा है। मतलब अप करता हूँ तो डायरेक्शन में यहाँ से शेड पड़ रहा है इसके ऊपर, ठीक है। और अगर अप का डाउन करता हूँ तो फिर यहाँ से कुछ मतलब लाइट यहाँ से पड़ रही है तो शेड इसका यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। अच्छा, इसके एंगल को भी हटा सकते हैं, यूज़ ग्लोबल लाइट से चेक हटा दें और उसके बाद इसके एंगल को जैसे चाहें आप घुमा सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके इसके एंगल को घुमाना चाह रहा था तो मैंने इसके एंगल पे क्लिक किया और यहाँ से इसको जिस तरह से चाहूँ मैं इसको घुमा सकता हूँ और इसके बाद इसकी डेप्थ को भी देख सकता हूँ। फिर आते हैं पिलो इम्बॉस। तो पिलो इम्बॉस में ये इस तरह से लगेगा, पीछे के बैकग्राउंड के अंदर जो है ना ये इस तरह से ये डेप्थ में चला जाएगा और इस तरीके से ये आपके जो मामलात हैं बिल्कुल ऐसे ज़ाहिर होंगे कि जैसे ये इसी के अंदर से उभर कर आ रहा है। मज़ीद इसके ऊपर अगर आप आउटर ग्लो थोड़ा सा लगा देंगे तो ये देखें फिर कुछ इस तरह का इम्पैक्ट भी डालेगा। और अगर इस पर हम क्लिक करके हल्का सा इसके इम्पैक्ट को कम कर दें, साइज़ को, तो ये बिल्कुल लाइट इफेक्ट के साथ आ जाएगा। बल्कि अगर हम इफेक्ट बढ़ा दें और ऑपेसिटी को थोड़ा सा कम कर दें तो ये इस तरह का इम्पैक्ट भी इसके ऊपर ऐड कर सकता है, ठीक है। और अगर हम इसके साथ इनर ग्लो को यूज़ करेंगे क्लिक करके और इसकी जो ऑपेसिटी है और साइज़ को यहाँ से बढ़ाएँ और इसको थोड़ा सा क्लिक करके यहाँ से इसकी जो ऑपेसिटी है इसको कम कर दें तो यहाँ से देखिए ये इस तरह का इम्पैक्ट भी इसके ऊपर डाल सकता है। देख रहे हैं, समझ में आ रही है बात ये? तो ये इनर ग्लो, आउटर ग्लो और इसका सारा कमाल है। उसके बाद अगर हम बीवेल पे जाएं और उसके बाद पिलो इम्बॉस के बाद स्ट्रोक इम्बॉस पे लगाएं तो अब स्ट्रोक इम्बॉस कैसे काम करेगा, इसकी अगर आप साइज़ को बढ़ा रहे हैं तो कोई इस तरह खास फ़र्क नहीं पड़ रहा, इसमें अप एंड डाउन में भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा, और अगर इसकी डेप्थ को बढ़ा रहे हैं तो भी कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं पड़ा। हाँ, तो अब इसके अंदर क्या करेंगे, आउटर ग्लो डाल देंगे तो ये देखें इस तरह से बन जाएगा, और अगर इसके अंदर इनर ग्लो डाल देंगे तो ये देखें इस तरह से बन जाएगा, और इसके साथ ड्रॉप शेडो ऐड कर देंगे तो ये इस तरह का बन जाएगा। तो ये इस तरह के इफेक्ट जो आप देख रहे होते हैं उनको बनाने के लिए इन चीज़ों का इस्तेमाल करना आपको ईजिली आना चाहिए। अब उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके अगर हमने लिया था इनर बिवेल और उसके बाद हमने इसकी डेप्थ को और मज़ीद बढ़ाना था तो ये डेप्थ बढ़ने के बाद कुछ ऐसी नज़र आने वाली थी। डाउन पर रखते तो ये इस तरह से अंदर की साइड पर डेप्थ इसकी बढ़ी हुई नज़र आएगी। और अगर इसको हम <clears throat> size को थोड़ा कम कर लेते इसके तो इस तरह से था, और डेप्थ को थोड़ा सा बढ़ाते तो ये अंदर की साइड की डेप्थ आप देख रहे हैं कि थोड़ी सी ज़्यादा इसकी नज़र आ रही होती है, और अगर इसको अप कर देंगे तो ये नीचे की तरफ की डेप्थ को भी देखेगा। साइज़ कम है तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा, अगर साइज़ बढ़ाएंगे तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। तो बीवेल एंड एम्बॉस ये टेक्स्ट पर भी और शेप्स पर भी इसी तरीके से काम करता है। अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं शेप्स पर और टेक्स्ट पर तो ये देखें इस पर इस तरह से नज़र आ रहा है। तो शेप पर भी ऐसे ही काम करेगा। Let's suppose अगर हमने यहाँ पर एक इस तरह का शेप बना दिया है और अब उस शेप के अंदर हमने कोई कलर वगैरह भर दिया है, फॉर एग्जांपल यही वाला कलर हम इसके अंदर भर देते हैं, suppose to be grey colour जो है इस पर डाल देते हैं और इस पर क्लिक करके थोड़ा मैं राउंडेड कॉर्नर वाला नहीं बना रहा, मैं बना रहा हूँ इसके अंदर ज़रा शार्प कॉर्नर वाला। तो यहाँ से क्लिक करके एक रेक्टेंगल लेते हैं। तो अब यहाँ पे ये बन गया है और इस पर क्लिक करके हम यहाँ क्लिक करते हैं तो थोड़ा सा हम इसको इस तरह से रखते हैं इसके ऊपर और इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए कि किस तरह से हम इसको बीवेल एंड एम्बॉस के ज़रिए यूज़ करेंगे। तो ब्लेंडिंग ऑप्शंस में गए और हमने यहाँ से क्लिक किया बीवेल एंड एम्बॉस, और जैसे ही बीवेल एंड एम्बॉस पे क्लिक किया, यहाँ क्लिक किया और यहाँ से इनर था तो इनर के ऊपर स्मूथ था तो इसको हमने किया आउटर। आउटर करने के बाद अब हमने यहाँ से इसकी डेप्थ को बढ़ाना शुरू किया और साइज़ को भी एक्सटेंड करना शुरू किया। तो ये कुछ इस तरह का इम्पैक्ट इसके ऊपर पड़ रहा था और सॉफ्टन वगैरह की तो फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं थी। अच्छा, अगर इसको हम करते चीज़ल हार्ड या फिर इसको करेंगे चीज़ सॉफ्ट तो कुछ इस तरह के इम्पैक्ट पड़ेंगे और उसको यहाँ क्लिक करके आउटर की जगह इनर उसमें डालेंगे तो फिर ये कुछ इस तरह का इम्पैक्ट इसके ऊपर पड़ेगा। डेप्थ को कम ज़्यादा आप यहाँ से कर सकेंगे, साइज़ का एक्सटेंशन और ज़्यादा करना आपको यहाँ से नज़र आएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ इस तरह से क्रिएट हो सकती है। अब अगर इसके शेड को चेंज करना चाहें यूज़ ग्लोबल लाइट इफेक्ट पर से तो इस तरह से शेप हो जाएगा। और अच्छा, इस पर कंटोर्स लगाना चाहें तो यहाँ पे आप कंटोर्स भी ऐड कर सकते हैं, जिसके बाद ये कंटोर इसके अंदर वाले हिस्से पे भी लग सकती हैं और अगर इसको अप पे रखें तो ये कंटोर अंदर वाले हिस्से पे भी लग सकती हैं। अब कंटोर लगाने से क्या होगा कि अगर आप कंटोर को बढ़ाएंगे तो ये ऐसा लगेगा कि जो हमने टेक्स्ट लिखा है जब मैं इसके अंदर उठा के रखूँगा तो आपको फीलिंग ऐसी आएगी कि जो टेक्स्ट है वो इसके अंदर लिखा हुआ है, यानी कि इन साइड ऑफ the ये ब्लॉक, ये एक ब्लॉक है, इसके अंदर वो टेक्स्ट लगा है। थोड़ा सा ये यहाँ से इसमें थोड़ा सा खुदा हुआ है, यहाँ से इस तरह का इम्पैक्ट आ रहा है। तो इसी तरीके से अगर हम इसके ऊपर चाह रहे हैं कि ये भी ब्लेंडिंग ऑप्शंस हमने जो इस पर लगाए हैं इस इफेक्ट के ऊपर, I think ये वाला है, नहीं ये वाला है, हाँ ये वाला है, ठीक है, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। और इसी के इफेक्ट्स में जाके अगर हम यहाँ पे सपोज टू बी कोई और कलर डालते हैं, जैसे कि अगर हम यहाँ पे एक डार्क कलर डालते हैं, यहाँ से क्लिक करके ये डार्क कलर ले लिया। और अब देखें कि अगर मैं इसके ऊपर जो बीवेल एंड कंटूर्स लगा रहा हूँ, कंटूर्स में मैंने इतना कंटूर्स रखा है, तो अब ये देखें ऐसा जाहिर होगा कि जैसे बाहर निकला हुआ है। और अगर मैं इस कंटूर को थोड़ा बढ़ाता हूँ और यहाँ से कंटूर्स भी डिफरेंट किस्म की, जैसे इस तरह की कंटूर्स लेता हूँ और इस तरह की कंटूर्स हैं मेरे पास, इस तरह की कंटूर्स हैं, ये बाहर निकली हुई है, ये वाली कंटूर लेते हैं, ये भी आउटसाइड के लिए है, तो यही कंटूर लेते हैं। और इस कंटूर को लेके अगर हम यहाँ से जाके बीवेल पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे इसकी डायरेक्शन को इस साइड पर रख लेते हैं तो ये कुछ इस तरह से नज़र आ रहा है, यानी कि ये थोड़ा सा उभारा हुआ नज़र आ रहा है। और फिर इसके क्लिक करके कंट्रोल्स पे जाके अगर हम इसमें ये डिफरेंट कंट्रोल्स जो और हैं अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि ये वाली कंट्रोल, हाँ अब इस कंट्रोल को रख के हम इसके साइज़ को एक्सटेंड करते हैं तो ये देखें ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा कि जैसे यहाँ से लाइट पड़ रही है और यहाँ पर इसके कोने पर नज़र आ रही है और ये साइड डार्क है। इस तरह ड्रॉप शेडो को अगर इस पर लगाते हैं और यूज़ ग्लोबल लाइट से चेक हटाते हैं तो अगर लाइट यहाँ से पड़ रही है तो शेड यहाँ पर ही आना चाहिए। तो क्लिक करके ड्रॉप शेडो पे क्लिक करके साइज़ को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हैं तो ये देखिए साइज़ थोड़ा एक्सटेंड होगा। ऑपेसिटी इसकी थोड़ी बढ़ा लेते हैं, इसको नॉर्मल कर लेते हैं तो ये कुछ इस तरह का इफेक्ट भी इसके साथ डिस्टेंस के साथ आपको बना हुआ नज़र आएगा। तो ये इसके अंदर ठीक है ना, ऐसे आपको नज़र आ रहा होगा। तो इस तरह से ये आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप बीवेल एंड एम्बोस को मज़ीद आगे कुछ असाइनमेंट्स के अंदर और अच्छे तरीके से करके देखेंगे। फ़िलहाल इसका जो यूटिलाइजेशन है वो आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए कि inner glow, outer glow, bevel and emboss, in pillow और ये सारी चीज़ें कहाँ से हम इस पर अप्लाई कर रहे होते हैं, ठीक है। अब जो आपने